सो वेलकम बैक गाइस, आप सबका फिर से स्वागत है एक और नए इंफॉर्मेटिव वीडियो में। और अगर आप ढूंढ रहे हैं एक प्रीमियम सा स्टाइलिश backpack जिसके अंदर आप अपने gadgets वगैरह कैरी कर सके, तो आपकी ये खोज यहीं पे समाप्त होती है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ CarryPro की तरफ से आने वाला प्रीमियम backpack जो कि आपकी एवरीडे लाइफ में चार चांद लगा देगा। तो गाइस ये वीडियो पूरा देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ इस प्रीमियम backpack का फुल डिटेल्ड रिव्यू। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि मैं हूं रविंदर और आप देख रहे हैं tech blast चैनल को। तो जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे ऐसी अमेजिंग प्रोडक्ट्स की अनबॉक्सिंग वीडियोस आती रहती है। So guys back to the topic, अगर मैं बात करूं इस बैग के बॉक्स की, तो इस बॉक्स के सामने हमें ये CarryPro की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। तो गाइस अब बिना किसी देरी के इसको करते हैं unbox, क्योंकि अब मेरे से भी इंतजार नहीं हो रहा है, तो जल्दी से इसको unbox करते हैं।
One eternity later.
So guys as you can see, मैंने इस backpack को unbox तो कर दिया है और आपको दिख भी रहा होगा कि ये हमारे पास इस ग्रीन कलर में अवेलेबल है। और सच में गाइस ये देखने में तो वाकई में काफ़ी प्रीमियम और काफ़ी स्टाइलिश लग रहा है। सो गाइस बैग की बात तो बाद में करेंगे, लेकिन फिलहाल बात करते हैं इसके बॉक्स कंटेंट की। तो बॉक्स कंटेंट पे हमें ये बैग और ये कुछ पेपर्स देखने को मिलते हैं, जिसके ऊपर मुझे कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ लिखी हुई मिली। मैं आपको पढ़ के भी सुनाता हूँ। Come what may, you don't give up, your CarryPro is with you now and forever, time to be your pro self. जिसका मतलब है कि आपकी गर्लफ्रेंड भले आपके साथ फॉरएवर रहे या ना रहे, ये CarryPro backpack आपके साथ हमेशा रहेगा। सो गाइस अब सीधा बात करते हैं इस backpack के बारे में। और अगर मैं बात करूँ इसके फर्स्ट लुक के, तो गाइस मुझे तो ये फर्स्ट लुक में बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगा। और इस backpack के सामने हमें CarryPro की ब्रांडिंग भी देखने को मिलती है और इसी के साथ ही लेदर डिजाइन भी देखने को मिलता है, जो कि गाइस सच में इस backpack को काफ़ी प्रीमियम लुक देता है। और गाइस जो मैंने इस backpack में नोटिस किया ना, वो है इसकी स्टिचेस, क्योंकि गाइस इस बैग को काफ़ी अच्छे तरीके से स्टिच किया हुआ है। हमें कहीं पे भी मिसिंग स्टिचिंग या फिर कहीं से भी धागे वगैरह निकलते हुए नहीं दिखते। और गाइस इसकी स्टिचिंग क्वालिटी को देखते हुए मैं आपको एक चीज़ डेफिनेटली तो कह सकता हूँ कि अगर आप ये बैग लेते हैं ना, तो ये बैग आपका सालों साल चलने वाला है, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली स्टिचिंग वगैरह को लेके। और गाइस अगर मैं बात करूँ इस backpack के कुछ features की, तो जो चीज़ सबसे पहले मैंने नोटिस की वो था इसके ये रोल टॉप वाला फीचर, जिसको हम इस स्ट्रैप की मदद से ओपन अप या फिर क्लोज कर सकते हैं। और गाइस इस स्ट्रैप की जो क्वालिटी है ना, वो भी वाकई में काफ़ी बढ़िया है। ये स्ट्रैप कहीं से भी निकलने वाला तो नहीं है, क्योंकि अगेन गाइस इसको काफ़ी अच्छी तरीके से स्टिच किया हुआ है। और अगर मैं बात करूँ इस backpack के कैपेसिटी की, तो इस रोल टॉप को बंद करने पे इस बैग की कैपेसिटी हो जाती है 25 लीटर्स की। लेकिन जैसे हम इस रोल टॉप को ओपन करते हैं ना, तो इस backpack की कैपेसिटी हो जाती है 30 लीटर्स की, जो कि गाइस मुझे पर्सनली काफ़ी बढ़िया चीज़ लगी, क्योंकि अगर आपके पास थोड़ा सा ही सामान है तो आप इस रोल टॉप को बंद करके इसके अंदर सामान डाल सकते हैं, जिससे कि ये जो backpack है काफ़ी कॉम्पैक्ट बन जाएगा और आप बड़ी आसानी से इसको कैरी भी कर सकेंगे। लेकिन अगर आपके पास बहुत सारा सामान है तो सिंपली इस रोल टॉप को ओपन करना है और फिर आप इसके अंदर एक्स्ट्रा सामान भी डाल सकते हैं। सो गाइस अब अगर मैं बात करूँ इस बैग के कंपार्टमेंट्स की तो मैं स्टार्ट करूंगा इसके इस टॉप वाले कंपार्टमेंट से, जिसको आप इस स्टेप को ओपन करके एक्सेस कर सकते हैं। और इस कंपार्टमेंट में हमें ये दो चेन्स भी देखने को मिलती है। और गाइस मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि इस बैग के अंदर जो चेन्स यूज़ की गई है ना, वो वाकई में काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है। ये जो चेन है वो काफ़ी स्मूथली ओपन भी होती है और काफ़ी स्मूथली क्लोज भी हो जाती है। तो गाइस मुझे वाकई में ये काफ़ी बढ़िया चीज़ लगी। और अगर मैं बात करूँ इस कंपार्टमेंट की ना, तो सच में गाइस ये कंपार्टमेंट काफ़ी बड़ा है। आप इसके अंदर अपने कपड़े, बुक्स वगैरह बहुत सारी चीज़ें रख सकते हैं। और हमें इस कंपार्टमेंट में कुछ चीज़ें भी देखने को मिलती है, जैसे कि हार्ड शेल क्यूब, जिसका यूज मैं आपको आगे जाके वीडियो में बताता हूँ। फिलहाल इसको हम साइड में रखते हैं। और इसी के साथ हमें इस बैग के अंदर ही रेन कवर भी देखने को मिलता है। और गाइस अगर आप दिल्ली में रह रहे हो ना, तो आपको ये चीज़ कैरी करना तो मस्ट है, क्योंकि यहाँ पे बिन मौसम में बरसात हो जाती है, पता ही नहीं चलता कि कब बारिश होगी और कब नहीं होगी। सो गाइस ये तो बात हो गई इसके मेन कंपार्टमेंट की, लेकिन हमें इस backpack के सामने दो और कंपार्टमेंट्स देखने को मिलते हैं, जिसमें सबसे पहला है ये वाला कंपार्टमेंट, जिसको ओपन करते ही हम जो टॉप वाला कंपार्टमेंट है ना उसको एक्सेस कर सकते हैं। और गाइस आप सोच रहे होंगे कि हमें टॉप सेक्शन को एक्सेस करने के लिए तो ये चेन दी हुई है, ये एक और चेन देने की क्या जरूरत थी। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस टॉप सेक्शन को ओपन करके अंदर चीजें डालते हैं और आपका ये backpack पूरा भर जाता है, और उस टाइम पे अगर आपको एक ऐसी चीज निकालनी है जो आपने इस backpack के सबसे नीचे रखी थी, उस टाइम पे ये जो सेक्शन है ना वो वाकई में काफी यूजफुल होगा, क्योंकि इस सेक्शन को ओपन करके हम सबसे नीचे जो चीज होगी ना उसको भी एक्सेस कर सकते हैं, जो कि गाइस मुझे पर्सनली काफी बढ़िया चीज लगी। हमें नीचे वाली चीज को लेने के लिए पूरे बैग को खाली नहीं करना पड़ेगा, सीधे ये वाला सेक्शन खोला, चीज ली और बंद कर दिया। ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। और गाइस एडिशनली हमें इस सेक्शन के अंदर ही नेट पॉकेट्स भी देखने को मिलती है, जिसके अंदर आप अपनी छोटी मोटी चीज़ें डाल सकते हैं। और गाइस आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताऊँ इस नेट पॉकेट के बारे में कि हम इस पॉकेट के अंदर पावर बैंक डाल के उसकी केबल इस छोटे से छेद से बाहर भी निकाल सकते हैं और उससे हमारा फ़ोन चार्ज हो जाएगा। सो गाइस वाकई में ये काफ़ी हैंडी फीचर है, हमें अपने पावर बैंक को हाथ में या फिर जेब में लेके नहीं घूमना पड़ेगा, जो कि मुझे काफ़ी बढ़िया फीचर लगा। सो गाइस ये तो बात हो गई पहले वाले सेक्शन की, लेकिन अगर मैं बात करूँ दूसरे सेक्शन की तो यहाँ पे गाइस हमें बहुत सारी पॉकेट्स वगैरह देखने को मिलती है और ये वाला कंपार्टमेंट उस मेन वाले कंपार्टमेंट से सेपरेटेड है। और गाइस सबसे पहले हमें इसके अंदर ये की होल्डर देखने को मिलता है, जो कि गाइस वाकई में काफी यूजफुल है। हम चाबी ऐसे ही बैग में डालते हैं और वो सबसे नीचे चली जाती है और फिर उन चाबियों को ढूंढना काफी मुश्किल हो जाता है। तो उसके लिए हमें यहाँ पे की होल्डर भी दिया हुआ है और उसी के पास में हमें ये मोबाइल होल्डर भी देखने को मिलता है, जिसके अंदर हम हमारा मोबाइल वगैरह रख सकते हैं और वो फुल्ली प्रोटेक्टेड रहेगा। और उसी के ऊपर हमें नेट पॉकेट भी देखने को मिलती है, जिसके अंदर हम हमारी छोटी मोटी चीजें डाल सकते हैं, जैसे कि ईयरबड्स वगैरह। और उसी के साइड में हमें पेन वगैरह को रखने के लिए ये इलास्टिक भी दिए हुए और उसी के साइड में हमें एक और नेट पॉकेट देखने को मिलती है विद चेन, जिसके अंदर हम हमारे हार्ड ड्राइव या फिर दूसरी चीजें भी रख सकते हैं। और हम इस कंपार्टमेंट में बुक्स रजिस्टर्स वगैरह भी रख सकते हैं, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आने वाली। तो गाइस हमने सामने के दो कंपार्टमेंट तो कवर कर लिए, लेकिन अगर मैं बात करूँ साइड्स की, तो गाइस एक साइड में हमें ये बोतल होल्डर भी देखने को मिलता है, जिसके अंदर हम वन से 1.5 लीटर तक के बोतल्स को रख सकते हैं। और गाइस अगर आप ट्रैवल कर रहे हो और आपको ट्राइपॉड वगैरह भी कैरी करना है तो उसके लिए हमें इस बैग के दोनों साइड में ये एक्स्ट्रा स्ट्रैप भी दिए हुए हैं, जिसके अंदर आप ट्राइपॉड को डाल के कैरी कर सकते हैं, जो कि गाइस काफ़ी हैंडी रहता है। और गाइस अगर मैं बात करूँ दूसरी साइड की, तो वहाँ पे हमें ये एक एक्स्ट्रा कंपार्टमेंट देखने को मिलता है, जिसके अंदर आप अपने शूज़ वगैरह कैरी कर सकते हैं। लेकिन गाइस अगर आपको शूज़ वगैरह कैरी नहीं करने हैं और आप ट्रैवल करते वक्त डीएसएलआर कैमरा भी अपने साथ रखते हो, तो गाइस वहाँ पे आता है ये हार्ड शेल क्यूब काम में, क्योंकि गाइस आप इस हार्ड शेल क्यूब को अपनी सेक्शन में डाल के इसके अंदर कैमराज वगैरह भी स्टोर कर सकते हैं। और गाइस हम इस क्यूब के अंदर भी हमें ये सेक्शन एडजस्ट करने के लिए पैड दिया हुआ है, जिससे हम इस क्यूब के अंदर भी दो सेक्शंस बना सकते हैं, जो कि गाइस मुझे पर्सनली काफ़ी बढ़िया लगा, क्योंकि गाइस इस हार्ड शेल केस के अंदर जो आपका कैमरा और उसके जो लेंसेज है ना, वो एकदम सेफ रहेंगे, क्योंकि ये जो क्यूब है ना वाकई में काफ़ी हार्ड है और काफ़ी थिक फोम से कवर्ड है, तो आपके कैमरा या लेंसेज को तो बिल्कुल भी डैमेज नहीं होने वाला। और हम इस कंपार्टमेंट की ओपनिंग में भी ये नेट पॉकेट देखने को मिलती है, जिसके अंदर आप कैमरा की बैटरीज या फिर एसडी कार्ड स्टोर करके रख सकते हो। सो गाइस अगर आप एक कैमरा लवर हो और आप ट्रैवल करते वक्त कैमरास को कैरी करते हैं, तो आपको ये वाला फीचर तो काफी काम में आने वाला है और मुझे भी पर्सनली ये वाला फीचर। और गाइस अगर मैं बात करूँ लैपटॉप वाले कंपार्टमेंट की, तो वो हमें इस टॉप कंपार्टमेंट के पीछे देखने को मिलता है। और गाइस अगर हम इसको ओपन करें ना, तो हमें इसके अंदर काफी जगह देखने को मिलती है। हम इस कंपार्टमेंट के अंदर लगभग 17 इंच तक का लैपटॉप आराम से रख सकते हैं और उसी के साथ फुल साइज आईपैड भी रख सकते हैं। तो गाइस मुझे ये चीज़ काफी बढ़िया लगी कि हम दोनों चीजें एक साथ इस कंपार्टमेंट में रख सकते हैं। और गाइस मुझे इस कंपार्टमेंट में जो सबसे बढ़िया चीज़ लगी ना, वो है इसका ये थिक प्रोटेक्टिंग फोम, जो कि गाइस वाकई में काफ़ी थिक और काफ़ी हार्ड है, जो कि आपके लैपटॉप और टैबलेट को काफ़ी अच्छे से प्रोटेक्ट करेगा और डेफिनेटली ये दोनों डैमेज भी नहीं होने वाले। और गाइस हमें इस कंपार्टमेंट के अंदर ये बड़ा सा नेट पॉकेट भी देखने को मिलता है, जिसके अंदर आप बहुत सारी चीज़ें डाल सकते हैं, जैसे कि लैपटॉप का चार्जर या फिर टैबलेट का चार्जर या फिर और भी बहुत सारी चीज़ें। और गाइस हमें इस backpack के बैक साइड में भी एक कंपार्टमेंट देखने को मिलता है, जिसके अंदर हम हमारे बहुत ही ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स वगैरह रख सकते हैं, जैसे कि पासपोर्ट, आधार कार्ड या फिर कोई भी आईडी प्रूफ। और गाइस ये सारी चीज़ें यहाँ पे एकदम सेफ रहने वाली है, चोरी का कोई भी टेंशन नहीं है। और गाइस इसी के ऊपर हमें ये एक स्ट्रैप देखने को मिलता है, जो कि गाइस बेसिकली अगर आप एक ट्रॉली भी कैरी कर रहे हैं तो आप ये बैग उस ट्रॉली पे भी लगा सकते हैं, ताकि आपको ये बैग अलग से कैरी ना करना पड़े। तो गाइस ये भी मुझे काफी बढ़िया फीचर लगा। और गाइस अगर आप दिल्ली वगैरह में रहते हैं और आप मेट्रो में भी बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं, तो ये नेक्स्ट वाली पॉकेट तो सिर्फ आपके लिए, क्योंकि हम इस स्ट्रैप के अंदर भी यहाँ पे एक पॉकेट देखने को मिलता है, जिसके अंदर आप अपना मेट्रो कार्ड वगैरह रख सकते हैं, ताकि आप जब भी ट्रैवल कर रहे हो आपको बार बार वॉलेट में से मेट्रो कार्ड निकालने की जरूरत ना पड़े। तो गाइस ये फीचर तो मुझे पर्सनली काफ़ी यूजफुल लगा, क्योंकि मैं भी मेट्रो में काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल करता हूँ। और गाइस इसी पॉकेट के ऊपर हमें एक CarryPro की ब्रांडिंग में हुक भी दिया हुआ है, जिसके अंदर आप अपने सनग्लासेस वगैरह भी लटका सकते हैं। और गाइस इन दोनों बड़े स्ट्रैप के बीच में भी हमें एक छोटा स्ट्रैप देखने को मिलता है, जो कि इन दोनों बड़े स्ट्रैप को कनेक्ट करके रखता है। और गाइस ये जो छोटा सा स्ट्रैप है ना, ये वाकई में काफी ज्यादा यूजफुल है। इस छोटे से स्ट्रैप की वजह से जो बैग का वेट होगा ना, वो इन दोनों स्ट्रैप पे इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। और गाइस ये जो छोटा स्ट्रैप है ना, वो सिक्योरिटी वाइज भी काफी सही है, क्योंकि इस स्ट्रैप को लगाने के बाद ये बैग हम उतार ही नहीं सकते और ना ही कोई हमसे छीन सकता है, जो कि गाइस मुझे काफी बढ़िया फीचर लगा। और गाइस अगर सिक्योरिटी की बात आई है ना, तो मैं आपको एक और फीचर बताना चाहूंगा। सो गाइस ट्रैवलिंग करते वक्त इस backpack के सामने के जो दो कंपार्टमेंट्स है ना, उसके अंदर हमें लॉक सिस्टम भी दिया हुआ है, जिसके अंदर आप इन कंपार्टमेंट की चेन्स को डाल सकते हैं और ये काफी हद तक प्रोटेक्टेड रहेंगे। और गाइस एडिशनली आप इस रोल टॉप को बंद भी कर सकते हैं, जिसकी मदद से किसी भी चोर के लिए आपके बैग की चेन्स को खोलना इम्पॉसिबल हो जाएगा। तो गाइस मुझे ये फीचर सिक्योरिटी वाइज काफी बढ़िया लगे। और गाइस इस बैग के features तो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहे, क्योंकि गाइस हमें इस बैग के अंदर जितने भी स्ट्रैप्स देखने को मिलते हैं ना, उन सबके अंदर हमें लूप टाइप का इलास्टिक बैंड देखने को मिलता है, जिसके अंदर हम ये एक्स्ट्रा स्ट्रैप वगैरह डाल सकते हैं। और गाइस सच में ये जो छोटी सी चीज है ना, इस बैग के लुक पे बहुत ज्यादा असर डालती है। ये जो आपके एक्स्ट्रा स्ट्रैप्स होते हैं ना, वो नीचे लटकते रहते हैं और गाइस वो देखने में भी अच्छे नहीं लगते। तो गाइस उस प्रॉब्लम को भी इसमें सॉल्व कर दिया गया है। तो गाइस मुझे जो backpack है ना, इसके features तो वाकई में एकदम नेक्स्ट लेवल लगे। एकदम छोटी छोटी चीजों के लिए भी हमें इस backpack के अंदर बहुत सारे features दिए हुए। भले गाइस ये features काफी छोटे छोटे हैं, लेकिन ये छोटे छोटे features ही आपकी एवरीडे लाइफ को काफी ईजी बनाते हैं। सो गाइस ये तो बात हो गई इस backpack के features और सारे कंपार्टमेंट्स की। लेकिन अगर मैं बात करूँ इसके डिज़ाइन और कंफर्टेबिलिटी की, तो गाइस इस backpack को बनाने में जो मटेरियल यूज़ किया गया है ना, उसके अंदर हमें 1000 डी फैब्रिक की कोटिंग देखने को मिलती है, जिसका मतलब है कि इस बैग को थोड़े बहुत पानी से कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला। अगर आप इस बैग को हल्की बारिश में कहीं भी लेके जाते हैं तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, अंदर का सारा सामान एकदम सेफ रहेगा। और गाइस अगर मैं बात करूँ इस बैग के कंफर्टेबिलिटी की, तो इसका जो बैक पैनल और जो स्ट्रैप है ना, वो पूरे ही ब्रीथेबल मटेरियल से बनाए हुए हैं। और गाइस इनकी जो कुशनिंग है ना, उसके अंदर भी हमें स्पॉन्ज पैडिंग देखने को मिलती है, जो कि गाइस आपको काफी रिलीफ देगी इस बैग को कैरी करते टाइम। और गाइस आप इस बैग के अंदर लैपटॉप वगैरह बहुत सारी चीजें कैरी करने वाले हो, तो ये बैग भी काफी भारी हो जाएगा। और गाइस क्योंकि उन सबका ज्यादातर स्ट्रेस इन स्ट्रैप्स पे आ जाएगा, तो आपके शोल्डर्स को ज्यादा स्ट्रेस भी फील नहीं होगा, जो कि गाइस इस बैग को कैरी करने में काफी कंफर्टेबल बनाती है। क्योंकि हमें इस बैग के अंदर ब्रीथेबल मटेरियल देखने को मिलता है, तो अगर आप इस बैग को समर में यूज करोगे ना, तब भी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। समर में भी हमें इसके अंदर काफी अच्छा एयर फ्लो देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से आपको ज्यादा पसीना भी नहीं आएगा, जो कि गाइस काफी बढ़िया चीज है अगर आप समर में काफी ज्यादा ट्रेवल करते हो तो। और गाइस इस बैक पैनल के टॉप पे हमें ये हैंडल भी देखने को मिलता है और ये इस बैग को काफी इजी टू कैरी बनाता है अगर आप इस बैग को सिंगल हैंड से पकड़ते हो तो। सो गाइस दैट्स इट, मैंने आपको इस backpack के बारे में सारी चीजें बता दी, इसके सारे फीचर से लेकर सारे कंपार्टमेंट्स, मैंने आपको सारी चीजों की जानकारी दे दी। और गाइस अगर मैं अपने पर्सनल ओपिनियन की बात करूँ ना, तो मुझे तो ये backpack काफी पसंद आया, क्योंकि गाइस सबसे पहले तो इसके लुक्स को ही देखिए, ये देखने में कितना प्रीमियम और काफ़ी स्टाइलिश लुक देता है। और गाइस अगर मैं बात करूँ इसके बिल्ड क्वालिटी की ना, तो गाइस वो भी काफ़ी प्रीमियम है। और क्योंकि गाइस हमें इस backpack के अंदर छोटे छोटे से लेकर बड़े बड़े तक बहुत सारे features देखने को मिलते हैं और वो सारे features मुझे अपने डेली लाइफ में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल लगे और होप सो आपको भी अपने डेली लाइफ के कंपैरिजन में काफ़ी यूजफुल लगे होंगे। और गाइस अगर मैं बात करूँ कंक्लूजन की कि आपको ये खरीदना चाहिए या फिर नहीं, तो गाइस मैं आपको ये प्रीमियम backpack दिल खोल के रिकमेंड कर सकता हूँ, क्योंकि गाइस ये backpack एकदम फीचर रिच है। और क्योंकि गाइस हमें इसके अंदर बहुत सारे कंपार्टमेंट्स देखने को मिलते हैं, बहुत सारे पॉकेट्स भी देखने को मिलती है, तो ये बैग रेगुलर यूसेज के हिसाब से तो एकदम सही है। और अगर आप अपने साथ बहुत सारे गैजेट भी कैरी करते हैं जैसे कि D S L R, laptop, iPad, charger वगैरह ऐसे बहुत सारी चीज़ें, वो सारी चीज़ें भी इसके अंदर आराम से आ सकती है। और सबके लिए हमें अलग अलग कंपार्टमेंट तो दिए हुए, तो उन सबको काफ़ी आसानी से अरेंज भी कर सकते हैं। So guys in the last मुझे तो ये backpack काफ़ी ज़्यादा पसंद आया और अब तो ये मेरा फेवरेट backpack भी बन गया है और इसको मैं पर्सनली यूज़ भी करने वाला हूँ। और गाइस अगर आप कोई प्रीमियम बैग लेने का सोच रहे हैं तो ये बैग आपके लिए बहुत ही बढ़िया चॉइस होने वाली है। मैं आपको इस बैग का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप इस बैग को खरीद सकते हैं।
और गाइस हमें ये backpack CarryPro की खुद की वेबसाइट पे देखने को मिलेगा, जहाँ पे हमें इसके कुछ कलर ऑप्शंस भी देखने को मिलेंगे, जैसे कि rust orange, black, space grey, olive green या फिर मिस्ट ग्रे। और अगर मैं बात करूँ इस backpack के प्राइसिंग की, तो फिलहाल हमें ये बैग लगभग 4000 का देखने को मिलता है और नॉर्मली हमें अच्छे टेक bags इसी प्राइस रेंज में देखने को मिलते हैं। लेकिन क्योंकि आप आए हैं tech blast पे, तो आपके लिए एक स्पेशल 10% का डिस्काउंट कूपन भी है। आपको वो Coupon code डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। आपको सिर्फ उस कोड को कॉपी पेस्ट करना है इस जगह पे और आपको ये backpack लगभग 3600 का देखने को मिल जाएगा। और गाइस इस प्राइस में मुझे ये बैग काफ़ी वर्थ ही लगा।
सो गाइस दैट्स इट, आज की वीडियो में इतना ही। आपको ये backpack कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं ऐसे ही अनबॉक्सिंग वीडियोस अपलोड करूँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए गाइस अब मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।